हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग मज़े में होंगे। तो फ्रेंड्स, कल के व्लॉग में लास्ट में हम लोग गए थे आ, सती माता के मंदिर, मतलब कि मेलड़ी माता के मंदिर। मंदिर से जैसे ही बाहर निकलते हो साइड में एक और मंदिर पड़ता है, श्री विक्रम भैरवनाथ जी का मंदिर। तो चलो दर्शन कर लेते हैं। जिन्होंने अभी तक कल का व्लॉग नहीं देखा है जाकर देख लीजिएगा, लिंक भी ले दे दूँगी, तो लिंक पर जाकर भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर कुछ दिखाना चाहती हूँ, ये तीन शिवलिंग कहाँ है, कैसे है, किस तरह से नज़र में आ, आते हैं या नहीं आते हैं। और सामने जो लोग खड़े हैं ना उनको भी चलो नज़दीक से दिखाती हूँ आपको। तो सबसे पहले जो भैया खड़े हैं उनके पैरों में शूज़ पहना है, वैसे तो सबके पैरों में शूज़ हैं। तो इन सबको आप माइंड में रखिए, एक बात बताने वाली हूँ। उससे पहले आप यहाँ पर श्री विक्रम भैरवनाथ जी के दर्शन कर लीजिएगा। और ये ये जो यह ऐसी जगह पे आते हैं ना धार्मिक स्थल पर, तो एकदम नीरव वातावरण होता है, एकदम शांत। और यहाँ पर हम आए हैं गढ़ कालिका मंदिर। तो यहाँ पर वीडियो लेना अलाउड नहीं था, कई लोग ले रहे थे पर मुझे अच्छा नहीं लगा। आप मंदिर के बाहर से ही दर्शन कर लीजिएगा। उसके बाद हम आए हैं गुरु गोरखनाथ की गुफाओं में। तो चलो चलते हैं। और खिलौने हैं तो बच्चों का ध्यान पूरा खिलौने पर जाता है और हमारा ध्यान ये ऐसे पर्स पर। <laughs> तो चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर गौशाला है, वैसे दो तीन गौशालाएं हैं। और ये जो सामने है गुरु गोरखनाथ जी की गुफाओं से एग्जिट होने का रास्ता है, इसके साइड में अंदर एंटर होने का रास्ता है। तो यहाँ पर भी, यहाँ से आगे आप वीडियो शूट नहीं कर सकते, फ़ोटो भी नहीं ले सकते। कई लोग ले रहे थे पर मुझे अच्छा नहीं लगा, फिर भी मैं आपको दर्शन करवाऊंगी। तो एक गुरु गोरखनाथ जी का मंदिर था, यहाँ ऐसा कुछ नहीं था, तो चलो आप दर्शन कर लीजिएगा। और यहाँ पर हनुमान दादा हैं, इनके भी दर्शन कर लीजिएगा। और चलो मंदिर की परिक्रमा करते हुए सभी गुरुओं के दर्शन करवाती हूँ। तो जब भी मैं ऐसे धार्मिक स्थल पर जाती हूँ तो मेरा एक ही माइंड में रहता है, एक ही बात रहती है कि घर बैठे जो लोग यहाँ नहीं आ सकते तो ऐसी जगहों के आप घर बैठे दर्शन कर पाओ। बस मेरे जो व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, गलती से जो मेरे वीडियो पर भी आ जाते हैं वो घर बैठे ऐसे दर्शन कर पाए, बस यही मंतव्य होता है। और ऐसा नहीं होता है मेरा वीडियो वायरल, वो सब कुछ दिमाग में नहीं चलता। तो बस थोड़े से आराम के लिए यहाँ बैठ चुके हैं हम। और क्योंकि मंदिर दूर दूर होते हैं ना तो चलना भी पड़ता है। उसके बाद हम निकल गए थे वापस रूम ढूंढने के लिए। तो कल रात जो रूम में हम रुके थे ना, तो वहाँ जाने के सारे रास्ते बंद हो गए थे, क्योंकि यहाँ ऐसा होता है उज्जैन में कि शायद पाँच छः बजे के बाद सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। तो चलिए कल की बात मैं बताती हूँ। तो दूसरी जगह पे हम रुके थे और पूरी नाइट हम, दूसरी नाइट भी हम उज्जैन में ही रुके थे, वो भी बता दूँ। तो बात वो थी जो तीन शिवलिंग मैंने दिखाए और वो भैया भी दिखाए। तो वो भैया वहाँ खड़े थे तो उनको तीन शिवलिंग नहीं दिखाई दे रहे होंगे क्या? तो वो भैया है ना शिवलिंग के पर शूज़ पहन कर आ गए। तो जहाँ मंदिर में पुजारी सेवा करते हैं वो लोग बोले कि भाई आप शिवलिंग पर पैर रखे हो और वो भी शूज़ पहन कर, ऐसे गलती से पैर पड़ जाता है तो भी हम कितनी बार ऐसे हाथ जोड़ लेते हैं भगवान के आगे। और ये तो ऐसे शूज़ पहनकर ऐसे, अरे यार आप वीआईपी हो, मॉडल लोग हो, तो ऐसी ऐसी हिल्स पर घूमने चले जाओ, ऐसे स्थल पर घूमने चले जाओ जहाँ मंदिर भी नहीं होता है। इंजॉय करो, मंदिर के धार्मिक स्थल पर क्यों आते हो? तो गलती सुधारने से गलती मानने मान भी नहीं रहे थे और पैर रखा था तो पैर भी नहीं हटा रहे थे और शूज़ भी पहने थे वो भी नहीं निकाला और ऊपर से जो पुजारी थे उनके साथ झगड़ने लगे। तो पुजारियों ने हाथ जोड़ लिया। चलो बात मैं आगे कंटिन्यू रखती हूँ। तो ये पांच पांडव, कुंती माता और द्रौपदी जी के द्रौपदी जी के दर्शन कर लीजिएगा और यहाँ पर अम्बा जी के दर्शन कर लीजिएगा। और चलो परिक्रमा भी मैं आपके साथ ही कर लेती हूँ। तो यहाँ पर राधा कृष्ण है, उनके भी दर्शन कर लीजिएगा। ये जगह यही है, वही है जहाँ पर हम रात को रुके थे और फिर यहाँ से भी निकलने की तैयारी हो रही है। तो सुबह सोचा कि चलो दर्शन करते ही जाए क्योंकि रात को हो नहीं पाया था। तो चलो अभी हम जा रहे हैं ओमकारेश्वर, तो हमारी बात जारी रखते हैं। तो वो भाई मान भी नहीं रहे थे और ऊपर से झगड़ा कर रहे थे जो सेवा कर्मचारी होते हैं उनके साथ, और उनके साथ जो दूसरे लोग भी थे ना, वो टोली वाले, सभी लोग ऐसे झगड़ रहे थे। तो हमारे साथ जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, उनको भी पता था कि ये बात अच्छी नहीं है, भैया की गलती है, तो ऐसे झगड़ना नहीं चाहिए। तो इतने छोटे बच्चों को समझ में आता है तो इतने बड़े ढांढे को समझ में क्यों नहीं आता है? मुझे तो सच में ऐसा कुछ देखती हूँ ना तो ऐसा होता है दो थप्पड़ लगा दूँ। तो चलो एक बार और बात काटती हूँ। तो यहाँ पर हम रुके थे बीच में नाश्ता के लिए, चाय नाश्ता के लिए, क्योंकि बहुत भूख लगी थी। तो चलो वो बता दिया, आगे बात कंटिन्यू रखती हूँ। तो इतने बड़े ढांडे को, मतलब कि इतना बड़ा इंसान, इसको समझ में क्यों नहीं आता? और उसके साथ साथी थे वो भी झगड़ने लगे। तो फिर लास्ट में जो पुजारी थे उन्होंने हाथ जोड़ लिए, भैया हमसे गलती हो गई, तुम जानो भगवान जाने, ऐसा बोलकर वो छूट गए। तो कोई आपको टोकता है ना और आपकी गलती होती है ऐसे धार्मिक स्थलों पर, तो मान लेना चाहिए, वो अच्छी बात नहीं है। तो आप वो हिंदू ही नहीं हो, मैं तो ये वही बोलूँगी मेरे व्लॉग में, आप हिंदू धर्म अपनाने के लायक ही नहीं हो। आप ऐसे स्थलों पे जाने के लिए भी लायक नहीं हो। मत जाओ ऐसे स्थलों पर जहाँ पर आपको, आप हाथ जोड़ते हो और मानते नहीं हो, तो आप जाते क्यों हो? अगर आपको मेरी बात सही नहीं लगती है तो कोई बात नहीं, पर मैं जो मैंने देखा है वो सब कुछ, जो हमारे साथ जो हमारे छोटे बच्चे भतीजे सब कुछ थे, सबको पता है कि गलती भैया की है।
फिर भी वो नहीं मानते हैं तो समझ लो छोटे बच्चे ये सब कुछ नोटिस कर लेते हैं, आप इतने बड़े होकर नोटिस नहीं कर पा रहे हो तो आप ऐसे स्थलों पर जाओ ही मत, घूमो, बहुत सारी जगह है, लंदन अमेरिका, घूमो फिरो, नंगे होकर घूमोगे ना फिर भी कोई नहीं बोलेगा। तो सॉरी, ऐसे धार्मिक स्थल की जगह मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ऐसा बोल रही हूँ, पर ये बात हमारे धर्म की आती है ना, तब मुझे बहुत गुस्सा आ जाता है। बीच में जो नर्मदा नदी गई है उनके दर्शन कर लीजिएगा। व्लॉग करते करते भी मैं बहुत गुस्सा हो गई है, वॉइस दे रही हूँ ना फिर भी मुझे ऐसा हो, हो रहा है कि शायद मैं ऐसा होता कि मैं दो थप्पड़ लगा सकती, पर क्या करें अब, चलो कोई बात नहीं। तो हम ओमकारेश्वर पहुँच गए हैं और यहाँ पर देखिए जा रहे हैं मंदिर की तरफ हम। तो कहीं पर भी जाते हैं अगर नाइट वहाँ रुकना है तो सबसे पहले रात को रुकने की व्यवस्था करनी पड़ती है। तो मुन्ना भाई शंभू जो मैंने गेट बताया वहाँ गए हैं। आज का व्लॉग मैं यहाँ पर एंड करती हूँ। कल पूरा ओमकारेश्वर का व्लॉग आएगा, देखिएगा ज़रूर। मिलते हैं नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।